Hey everyone, very good afternoon to all of you. तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे आप सभी और अपनी पढ़ाई जो है उसको ऐसा जारी रख रहे होंगे। तो जैसा कि आप सभी को पता ही है कि हम transition elements जो टॉपिक है आपका, जो चैप्टर है section A inorganic chemistry book से उसे कर रहे हैं। तो इस समय जो हम कर रहे हैं वो आपके पास इंट्रोडक्शन है जिसके अंदर हम जनरल प्रॉपर्टीज़ करेंगे transition elements को लेके। तो अभी तक हमने transition elements क्या होते हैं इनके बारे में पढ़ा था और आफ्टर that हमने electronic configuration जो है हमारी transition elements की किस तरह से लिखेंगे उसको किया था। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा that will be the valency, कि Variablevalency हमारे पास transition elements के अंदर कैसे होती हैं, transition elements जो हैं वो क्यों Variablevalency शो करते हैं। तो जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा that is firstly जो हमारा होगा that is valency. तो समटाइम्स पूछा भी जाता है कि transition elements जो हैं हमारे पास दे शोज Variablevalency. जो हमारे transition metals होते हैं दे शोज Variablevalency. तो ऐसा क्यों होता है कि transition metals जो होते हैं वो Variablevalency जो है उसको शो करते हैं? तो transition metals जो है वो Variablevalency शो करते हैं हमारे पास। तो पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि Valency एक्चुअल में होती क्या है। Valency की अगर हम बात करें तो Valency सिंपली हमारे पास कंबाइनिंग पावर्स होती है किसी भी एलिमेंट की। This is simply the combining power of an element. जो Valency है हमारी, this is combining power of an element. हमारे पास अगर जो एलिमेंट्स होते हैं एक ही सेम ग्रुप के पीरियोडिक टेबल के अंदर, जो हमारे एलिमेंट्स होंगे पीरियोडिक टेबल में एक ही ग्रुप के अंदर सेम ग्रुप में, उनकी जो Valency होती है वो हमेशा सेम ही रहती है। तो अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ तो Valency जो हमारे पास किसी भी एलिमेंट की Valency जो होती है of an element, this is simply related to, valency of an element is simply, this is simply related to how many electrons, कि कोई भी जो हमारा एलिमेंट होगा उसके पास कितने electrons होंगे, how many electrons are in their outermost shell, are in outermost shell. ठीक है, it is simply combining power है किसी भी एलिमेंट की। या फिर अगर मैं बोलूँ कि हमारे पास uh, कितने आउटरमोस्ट शेल में electrons हैं, ठीक है, किसी एलिमेंट के, uh, उसके साथ रिलेट करती है हमारे पास Valency. या सिंपल लैंग्वेज हम बोल सकते हैं कि कंबाइनिंग पावर है किसी भी एलिमेंट की। तो transition elements जो होते हैं वो Variablevalency शो करते हैं हमारे पास। तो इसके पीछे जो रीज़न है, जैसे कि मैंने पहले ही आपको कहा था कि transition elements में जब भी हम electrons फिल करेंगे तो वो हमारे पास ns shell and जो हमारी पेनल्टीमेट शेल होती है that is n minus one D, इसके अंदर जो है वो फिल्ड होते हैं। ठीक है, तो इसके बाद हमने बात की थी कि जो हमारी एन एस शेल है this will always be filled first, उसके बाद हमारे पास N minus one D subshell जो है वो फिल होती है, ठीक है। एक बार जब हमने एन एस शेल फिल कर दी, उसके बाद हम इस शेल को भरना स्टार्ट कर देंगे। जैसे एग्जांपल दिया था हमने, फोर एस जो है वो पहले फिल होता है थ्री डी से, ठीक है। फिर इसके बाद हमने बात की थी कि हमारे पास अगर हम यहाँ से अगर सिंपल लैंग्वेज में देखें कि अगर एन एस शेल जो हो पहले फिल हो रही है, that means उसकी एनर्जी कम होगी, ठीक है। उसके बाद हम N minus one D subshell को फिल करेंगे, that means इसकी एनर्जी हाई होगी, तो electrons हमारे यहाँ से निकलने चाहिए थे। लेकिन हमने पिछले lecture में कहा था कि ऐसा नहीं होता है, ठीक है। जैसे ही हमारे पास electrons इस शेल में फिल होना स्टार्ट होते हैं, ठीक है, हमारे पास जो एनर्जी होती है इस शेल की, एन एस की, वो ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। That means जैसे ही हमारे पास थ्री डी सब शेल जो है वो भरना स्टार्ट होती है, हमारे पास फोर एस सब जो हमारी सब शेल होती है, it will becomes richer in energy, जिसके बारे में हमने पिछले लेक्चर्स में बात भी की थी। तो हमारे पास electrons जो है पहले एन एस सब शेल से रिमूव किए जाएंगे, ठीक है। फिल भी पहले एन एस सब शेल ही करेंगे हम, और electrons रिमूव करेंगे वो भी हम पहले एन एस सब शेल से ही करेंगे। तो जैसे हमने प्रीवियस lecture में एग्जांपल दिया था three D and four S orbital को लेके, तो पहले तो हमने कहा था कि फोर एस जो है वो हमारे पास पहले फिल होगा, ठीक है, इसकी एनर्जी जो हुआ कम होती है in comparison to three D, तो जिसकी वजह से फोर एस में इलेक्ट्रॉन पहले जाएंगे। लेकिन हमने बात की थी जैसे हमारे पास जो थ्री डी सबशेल है उसकी फिलिंग होना स्टार्ट होती है, जैसे electron इसके अंदर एंटर करना स्टार्ट होते हैं, जो एनर्जी होती है हमारी थ्री डी सबशेल की, अब वो कम हो जाती है एकदम से, ठीक है, वो कम हो जाती है और वो फोर एस से भी कम हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे पास अब फोर एस ऑर्बिटल जो है वो रिचर रहेगा, हाई रहेगा एनर्जी में। तो इसकी वजह से हमारे पास जो electrons होंगे वो सबसे पहले हम फोर एस से निकालेंगे in compare in comparison to three D, ठीक है। तो अब हमारे पास होगा क्या, transition elements जो है हमारे पास उसमें एन एस सबशेल भी है, ठीक है, और N minus one D subshell भी है। तो इनकी जो एनर्जीज होती हैं वो आपस में ऐसा नहीं कहेंगे कि हम बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस, बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है दोनों की एनर्जीज में, वो अप्रॉक्सीमेटली एक दूसरे के आसपास ही होती हैं, ठीक है, क्लोज जैसी होती हैं। तो जिसकी वजह से electrons जो है हमारे पास इन दोनों सबशेल से रिमूव किए जाते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हम इलेक्ट्रॉन सिर्फ और सिर्फ एन एस के ही निकाल लेंगे, यहाँ से नहीं निकाल सकते, क्योंकि इन दोनों की एनर्जीज जो है वो क्लोजर है एक दूसरे के बहुत, ठीक है। एक दूसरे के क्लोज होने के बाद इसी कारण से हम क्या करते हैं कि electrons जो है हमारे एन एस से भी निकलना निकाल सकते हैं और उसके बाद हम electrons जो है एन माइनस वन डी से निकालेंगे। पहले हमारे इलेक्ट्रॉन जो है वो एन एस से निकलेंगे, not from N minus one into D subshell, क्योंकि हमने बात की जैसे ही डी सबशेल में इलेक्ट्रॉन एंटर होना स्टार्ट होते हैं, एन एस जो है हमारे जो N minus one D subshell होगी, इसकी एनर्जी जो है थोड़ी सी कम हो, इसकी एनर्जी जो है वो कम हो जाती है और एन एस जो है हमारा this will becomes higher in energy, तो electrons जो है इसके निकलेंगे। लेकिन दोनों की एनर्जी डिफरेंस जब बहुत, ऐसा नहीं कि काफ़ी ज़्यादा है, तो ऐसा नहीं है कि electrons हमने यहीं से निकालने हैं, इससे नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो मेन लाइन आपकी यही रहेगी कि इन दोनों के बीच जो एनर्जी डिफरेंस होता है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, it is closer approach होती है हमारे पास, जिसकी वजह से electrons हम इन दोनों सब शेल से निकाल सकते हैं। तो अब जब दोनों शेल से हम इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं, दोनों सब शेल्स के अंदर से इलेक्ट्रॉन हम निकाल सकते हैं, that means जैसे कि आप सभी को पता ही कि ns के अंदर तो हमारे पास या तो एक इलेक्ट्रॉन होगा या तो दो इलेक्ट्रॉन होंगे। उसके बाद हमारे पास n minus one into d subshell में इलेक्ट्रॉन, अ, फिल होना स्टार्ट हो जाएँगे, ठीक है। तो जैसे ही हमारे पास ये शेल बढ़ती जाएगी तो that means हम मोर देन टू इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं। दो इलेक्ट्रॉन तक तो ns के अंदर आ जाएँगे, लेकिन उससे ज़्यादा जो इलेक्ट्रॉन आएँगे वो एन माइनस वन डी में आएँगे, ठीक है। तो हम मोर देन टू इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं, तो जिसकी वजह से हमारे पास Variablevalency जो है हमारे पास शो होती है। इस चीज़ को मैं एग्जांपल के साथ लेके चलूँगा। फॉर एग्जांपल, अ, मान लो मैं कोई आपका मेटल लिख रहा हूँ transition element का, suppose I am writing, uh, vanadium, uh, atomic number 23 है, electronic configuration आप सभी को पता ही है, argon this is, uh, 23, uh, four S जो है टू थ्री डी थ्री, ठीक है। तो जैसा कि हमारा कंसेप्ट है कि फोर एस जो है it becomes, uh, richer in energy, जब electrons जो है थ्री डी subshell के अंदर फिल होना स्टार्ट हो जाएँगे, थ्री डी की एनर्जी कम हो जाएगी, तो फोर एस जो है, अ, ये हायर रहेगा एनर्जी में, तो इसकी वजह से पहले दो इलेक्ट्रॉन जो है वो फोर एस से निकल जाएँगे, ठीक है। अगर वेनेडियम दो इलेक्ट्रॉन लूज करता है, ठीक है, तो वो दो इलेक्ट्रॉन कहाँ से निकलेंगे, फोर एस subshell से, तो जिसकी electronic configuration रहेगी this will be three D three. ये हमने लास्ट लेक्चर में किया भी है सारा का सारा टॉपिक। तो अगर मैं चाहूँ कि अगर मैं इसके बाद क्या वेनेडियम कुछ और electrons जो है वो निकाल सकता है, हम ये बात करेंगे कि क्या can vanadium, a, plus two के अलावा और इलेक्ट्रॉन भी निकाल सकता है। तो सिंपल पहले हमारे पास जैसे मैंने कहा, अ, अगर एक इलेक्ट्रॉन निकाल लेगा, ठीक है, अगर वेनेडियम प्लस वन होगा तो फोर एस से एक निकल, इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, प्लस टू होगा तो एस के दोनों इलेक्ट्रॉन निकल जाएँगे। सिमिलरली अब वेनेडियम क्या कर सकता है कि आपके पास तीसरा इलेक्ट्रॉन निकाल सकता है, कहाँ से निकालेगा, थ्री डी subshell से, ठीक है। थ्री डी subshell जो है इसकी electronic configuration बन जाएगी अब हमारे पास, this is argon three D two. Similarly vanadium अब चौथा इलेक्ट्रॉन भी निकाल सकता है एंड वेनेडियम पांचवा इलेक्ट्रॉन भी निकाल सकता है, और हमारे पास जो electronic configuration रहेगी this is three D one और ये सिंपल आर्गन कोर आ गया, ठीक है। तो that means vanadium जो है हमारे पास वो अपने पाँच इलेक्ट्रॉन निकाल सकता है। जैसा कि हम सोच रहे थे कि सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन निकलने चाहिए, एन एस से निकलने चाहिए, तो ऐसा नहीं है। हमारे पास जो आपकी पेनल्टीमेट शेल है, ठीक है, ये भी पार्टिसिपेट करेगी बॉन्ड फॉर्मेशन में। तो that means हमारे पास होगा क्या कि टोटल जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, जो Valency होगी हमारी वो ज़्यादा रहेगी, जो कि हम सोच रहे हैं कि कम रहनी चाहिए, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। तो this is the main reason कि हमारे पास valence shell as well as जो पेनल्टीमेट शेल होती है हमारी, वो दोनों की दोनों जो हमारी सब शेल्स हैं, not shell, जो हमारी वैलेंस शेल रहेगी और पेनल्टीमेट शेल रहेगी हमारी, ये जो दोनों हमारे पास ऑर्बिटल्स हैं that is N S and N minus one into D, ये दोनों ही पार्टिसिपेट करेंगे इन द bond formation, जिसकी वजह से हमारे पास जो transition metals हैं they will show the Variablevalency. अब हमारी जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है उसकी हम बात करते हैं। जो हमारी नेक्स्ट प्रॉपर्टी रहेगी that will be, uh, the oxidation state.
जो हम electronic configuration लिखते हैं वहाँ से हम डायरेक्ट Oxidation state के ऊपर भी जा सकते हैं, अ, क्योंकि Oxidation state मेनली आपकी electronic configuration के थ्रू ईजिली जो है वो हम बता सकते हैं। जो हमारे आउटर electronic configuration रहती है वहाँ से हम ईजिली शो कर सकते हैं कि हमारे पास क्या-क्या oxidationstates रहती हैं। तो, अ, जो transition elements हैं इनकी एक, अ, बहुत ही स्पेशल फीचर्स रहता है कि ये large number of oxidationstates जो है उनको एग्जिबिट कर सकते हैं। जैसे हमने पीछे कहा कि, अ, they will show Variablevalency, तो अगर Variablevalency शो करेंगे that means, अ, कि वो large number of, uh, large number of oxidationstates जो है वो भी शो करेंगे। कुछ एक एक्सेप्शन रहती है हमारे पास इन एलिमेंट्स के अंदर जहाँ पे हमारे पास वेरिएबल, अ, Oxidation state नहीं रहती है। बाकी जो most of the transition elements है वो तो आपके पास वेरिएबल oxidationstates शो करते ही करते हैं। तो ये जो oxidationstates है हमारे पास, जो डिफरेंट Oxidation state आएगी तो वो यूजली हम electronic configuration के थ्रू ही, अ, उन, उन सभी से रिलेटेड रहती हैं। जो हमारी electronic configuration रहेगी हमारे पास, ठीक है, इसी के थ्रू Oxidation state जो है आपकी रिलेट रहती हैं। तो अगर हम एग्जांपल दें, जो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ हैं इनके अंदर हमारे पास जो डिफरेंट oxidationstates रहेंगी वो क्या-क्या रहेंगी, तो वन बाय वन लिखूंगा मैं। पहले हमारे पास एलिमेंट, अ, इसके बाद जैसे मैंने आपको कहा कि जो हमारे पास आउटर electronic configuration होते हैं, ठीक है, यहाँ से हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि क्या oxidationstates रहेंगी। And this is our oxidationstates. तो आपका जो पहला एलिमेंट है इसके अंदर that is scandium. तो स्कैंडियम मैं सिर्फ इसके आउटर electronic configuration लिखूंगा, that is three D one and four S two. ठीक है, ये तो आप सभी को पता ही है कि आर्गन कोर होगा पहले, ठीक है, तो मैं सिर्फ आउटर लिख रहा हूँ तो सिर्फ three D one and four S two. तो जैसा कि मैंने आपको बात कही कि स्कैंडियम जो है, अ, अगर फोर एस subshell से इलेक्ट्रॉन निकालता है, ठीक है, जो वेरिएबल हमारे पास oxidationstates रहेंगी वो हमारे पास जो पार्टिसिपेशन रहेगी, अ, एन एस subshell की और N minus one D subshell की, तो इसकी वजह से रहेगी हमारे पास वेरिएबल oxidationstates। तो अगर स्कैंडियम जो है, अ, plus two oxidation state exhibit करता है, that means four S के दोनों इलेक्ट्रॉन निकाल देगा, ठीक है। अगर वो प्लस थ्री करता है तो that means वो थ्री डी subshell का इलेक्ट्रॉन जो है उसको रिमूव करेगा, ठीक है। सिमिलरली, अ, अब हम बात करते हैं जो हमारा नेक्स्ट एलिमेंट रहेगा इस सीरीज का, that is titanium. Titanium जो है this is three D two and four S two, ठीक है। तो टाइटेनियम जो है हमारे पास, अ, अगर मैं इसकी बात करूं तो अगर ये फोर एस इलेक्ट्रॉन यूज़ करता है, ठीक है, अगर ये फोर एस इलेक्ट्रॉन यूज़ करता है हमारे पास तो it will be plus two, ठीक है। अगर ये हमारे पास फोर एस के अलावा अगर ये थ्री डी इलेक्ट्रॉन यूज़ करता है तो अगर एक इलेक्ट्रॉन निकालेगा थ्री डी का तो प्लस थ्री, अगर दोनों के निकाल देता है तो दोनों ही निकाल देता है, then it will be plus four, ठीक है। तो नेक्स्ट जो हमारा एलिमेंट है that is vanadium. इसके बारे में तो हमने अभी भी पीछे जैसे बात भी कर दी थी, अ, Variablevalency के अंदर कि it can shows an oxidation state of प्लस फाइव, ठीक है। तो इसकी वैलेंस शेल में पाँच इलेक्ट्रॉन है, दो जो है वो फोर एस में है और तीन जो है वो थ्री डी में है, तो वो इन सभी को निकाल सकता है और टोटल जो हमारे पास Oxidation state आ सकती है maximum that will be plus five. अब आफ्टर दैट हमारे पास जो नेक्स्ट मेटल एलिमेंट है दैट इज़ क्रोमियम। तो क्रोमियम के लिए मैंने आपको कहा था this is half filled configuration होती है, three D five four S one, three D four four S two नहीं रहती है due to exchange energy and symmetry concept. तो हमारे पास तो फोर एस में यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है, that means chromium can shows an oxidation state of plus one, ठीक है। और प्लस वन Oxidation state जो है वो उतनी ज़्यादा स्टेबल नहीं होती है क्रोमियम की, ठीक है, अनस्टेबल है। इसके बाद पाँच इलेक्ट्रॉन जो है इसके पास थ्री डी में है, दैट मीन्स इन पांचों को भी निकाल सकता है। तो it can shows an maximum oxidation state of six, ठीक है। तो मतलब क्रोमियम जो है हमारे पास सिक्स Oxidation state तक जो है वो कंपाउंड बना सकता है, जिसके अंदर हमारे पास कुछ एक Oxidation state इसकी जो है वो अनस्टेबल रहती हैं, जिसके अंदर हमने पहले ही बात की है, प्लस फाइव प्लस फोर, ये जो Oxidation state है अलॉन्ग विद प्लस वन ये हमारे पास अनस्टेबल रहती हैं। One by one later on हम इनकी Oxidation states को भी डिस्कस करेंगे, कंपाउंड्स की कि क्या क्या Oxidation state रहती हैं। नेक्स्ट जो है हमारे पास that will be our manganese. तो मैंगनीज जो होता है this is three D five four S two. तो मैंगनीज जो है it can shows an oxidation state of, जो मैक्सिमम Oxidation state शो करेगा manganese that will be seven, ठीक है, प्लस टू से लेके प्लस सेवन तक, ठीक है। प्लस टू जब दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन जो है वो एस के निकाल देगा और प्लस सेवन जब सारे के सारे इलेक्ट्रॉन जो है थ्री डी से भी रिमूव हो जाएंगे हमारे पास। तो मैंगनीज जो है इसकी जो हमारी प्लस फाइव Oxidation state होती है that will be little bit unstable, ये हमारे पास थोड़ी सी अनस्टेबल रहती है। इसके बाद हम बात करते हैं हमारे पास नेक्स्ट एलिमेंट जो होता है दैट इज़ आयरन। तो आयरन जो है हमारे पास this is three D six four S two, ठीक है। तो प्लस वन Oxidation state की हम बात नहीं करेंगे यहाँ पे वैसे भी, क्योंकि फोर एस जो है कम्प्लीटली फिल्ड है, तो एक इलेक्ट्रॉन निकालना अनस्टेबल रहता है बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे। तो plus two that will be stable, after that plus three, then next plus four आएगी, this is little bit unstable, plus five ये भी अनस्टेबल रहती है हमारी, और उसके बाद प्लस सिक्स हमारे पास आयरन की Oxidation state होती है मैक्सिमम, जो कि अनस्टेबल रहती है। इनके लिए हमारे पास जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था कि हमें मीडियम चाहिए होते हैं इन Oxidation states के लिए, अनस्टेबल Oxidation states के लिए। तो ये जो स्पेशली जो प्लस सिक्स Oxidation state होती है हमारे पास, ये यूजुअली हमारे पास जो आयरन की फैमिली के अदर मेंबर हैं that is ruthenium and osmium, वहाँ पे ज़्यादा मच मच मोर प्रोनाउंस्ड रहती हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास एलिमेंट है दैट इज़ कोबाल्ट।
तो कोबाल्ट जो है this is three d seven four s two. तो कोबाल्ट जो है हमारे पास three d seven four s two plus two show करता है, इसके बाद ये प्लस थ्री। तो कोबाल्ट के जो यूजली कंपाउंड होते हैं वो plus two and plus three में ही होते हैं। एक और उसकी Oxidation state होती है प्लस फोर, लेकिन ये अनस्टेबल रहती है। तो जैसा कि आप सभी ने देखा भी हो, कोबाल्ट के मैक्सिमम कंपाउंड जो है वो plus two and plus three में रहते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट कंपाउंड जो है वो that is the निकल। तो निकल भी आप सभी ने देखा है, this is usually in plus two and plus three oxidation states, three d eight and four s two. तो ये भी हमारा प्लस टू प्लस थ्री में ही रहता है, या इसके अलावा प्लस फोर में होता है। आफ्टर दैट कॉपर, तो कॉपर की बात तो हमने पहले भी की है कि कॉपर आप सबने लैब में देखा ही है, इसके जो कंपाउंड होते हैं वो यूजली प्लस टू में होते हैं। और मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया भी था copper one and copper two को लेके। तो सेकंड जो Oxidation state है कॉपर वन, तो कॉपर वन जो है वो हमारे पास अनस्टेबल रहती है सोल्यूशन में। नेक्स्ट जो हमारे लास्ट एलिमेंट है that is zinc. So zinc is three d ten four s two. यहाँ से हम दो इलेक्ट्रॉन निकालेंगे फोर एस subshell से। So this is plus two. Three d तो ऑलमोस्ट कंप्लीटली फील्ड है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन हम निकाल भी नहीं सकते हैं, बहुत ज़्यादा एनर्जी लगेगी। So higher oxidation state will be unstable. तो मेन जो इसमें आपके पास सिंपल जो कंसेप्ट है दैट इज़ कि ये जो वेरिएबल Oxidation states हमारे पास आ रही हैं वो आ क्यों रही हैं, तो इसका मेन रीज़न यही है हमारे पास कि जो इनर हमारे डी electrons है that is N minus one d subshell के जो इलेक्ट्रॉन हैं ये पार्टिसिपेट कर रहे हैं किसके अलावा, जो हमारे एन एस electrons हैं ये तो पार्टिसिपेट करेंगे करेंगे, इनके अलावा हमारे जो इनर डी subshell के electrons that is N minus one to d penultimate shell हमारी, ये भी पार्टिसिपेट कर रही है, क्योंकि इन दोनों की एनर्जी जो है ऑलमोस्ट इक्वल है, तो इसी की वजह से हमारे पास हम इन electrons को भी रिमूव कर सकते हैं। तो इसी वजह से हमारे पास जो मैक्सिमम Oxidation states आ रही हैं वो transition elements के अंदर आ रही हैं। तो अगर मैं बात करूँ इन वेरिएबल Oxidation states को लेके, तो यूजली अगर आप सभी देखो कि प्लस टू Oxidation state तो मैक्सिमम सभी के अंदर रह ही रही है, कुछ एक ही है जहाँ पे ये रह नहीं होगी, लेकिन कोई ऐसा एलिमेंट है नहीं इनके अंदर जिसकी Oxidation state जो है प्लस टू नहीं है। दैट मीन्स प्लस टू तो सभी के अंदर रहेगी। तो जो लोएस्ट Oxidation state हमारे पास रहेगी transition elements की, ठीक है, जो हमारी लोएस्ट Oxidation state रहेगी इन transition elements की, that will correspond to number of electrons in N S subshell, ठीक है। तो जो हमारी लोएस्ट Oxidation state है दैट इज प्लस वन है, क्रोमियम एंड कॉपर के अंदर होती है हमारे पास। तो वो जो electronic configuration रहेगी वो यूजली हमारे पास कॉरेस्पॉन्ड करेगी to the N S electrons. और मैक्सिमम जो भी हमारे पास Oxidation state रहेगी that will correspond to sum of N S as well as N minus one d electrons. तो अगर मैं एलिमेंट कंसीडर करूँ स्कैंडियम को, ठीक है, स्कैंडियम को अगर मैं बोलूँ इसको छोड़ के, ठीक है, स्कैंडियम को छोड़ के जो हमारे पास जितने भी फर्स्ट रो के transition elements हैं उनकी जो कॉमन Oxidation states रहती है that will be plus two, ठीक है। स्कैंडियम को छोड़ के हमारे पास जितने भी फर्स्ट रो के transition elements हैं उनकी जो कॉमन Oxidation state होती है that will be plus two. और ये हमारे पास Oxidation state आती क्यों है? Due to the loss of जो फोर एस में दो electrons होते हैं उनको निकालने के बाद। तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास स्कैंडियम जो है इसके लिए हमने कहा कि प्लस टू Oxidation state जो है वो ज़्यादा स्टेबल नहीं है, ठीक है, it is not much more stable. तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास आ, हम बात कर रहे हैं कि स्कैंडियम को छोड़ के बाकी जो भी एलिमेंट है उनकी प्लस टू Oxidation state हमेशा ही स्टेबल है। इसका मतलब ये हुआ हमारे पास कि स्कैंडियम के बाद, ठीक है, स्कैंडियम के बाद जब हम थ्री डी ऑर्बिटल जो है उसको उसकी फिलिंग हो रही होती है तो it will become more stable, ठीक है। जो हमारा थ्री डी ऑर्बिटल होगा वो स्टेबल हो जाएगा। स्टेबल होने का मतलब क्या है कि उसकी एनर्जी जो है वो कम हो गई है, ठीक है, उसकी एनर्जी कम हो चुकी है किससे, फोर एस ऑर्बिटल से, ठीक है। तो electrons जो है वो फोर एस ऑर्बिटल से निकलना स्टार्ट हो गए हैं। That means plus two oxidation state जो है फर्स्ट रो के transition elements के लिए सभी के लिए ज़्यादा मतलब मोस्ट कॉमन रहेगी ओनली स्कैंडियम को छोड़ के, क्योंकि स्कैंडियम आपका पहला एलिमेंट है जहाँ पे डी इलेक्ट्रॉन जो है वो फिल होना स्टार्ट होगा। तो जैसा कि हमने कहा था जैसे ही डी इलेक्ट्रॉन जो है वो फिल होना स्टार्ट होगा अब वो लोअर एनर्जी आएगा, ठीक है। तो इसके बाद के जितने भी एलिमेंट है उन सभी के लिए आपके पास फोर एस जो होगा it will be higher in energy in comparison to three D. तो प्लस टू Oxidation state हमारी मोस्ट कॉमन रहेगी transition elements के लिए, ठीक है। फर्स्ट रो जो हमारी है उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो उसके बाद की अगर हम बात करें तो अगर मैं बात करूं हमारे पास, तो अगर आप ध्यान से देखो यहाँ से स्कैंडियम से लेके हमारे पास मैंगनीज, ठीक है, यहाँ तक हमारी जो मैक्सिमम Oxidation state है that will manganese में आई हमारे पास प्लस सेवन, ठीक है, प्लस सेवन जो Oxidation state बनती है हमारे पास, this is usually in permanganates, ठीक है। तो ये जो हमारी Oxidation state आई यहाँ पर स्कैंडियम से लेकर मैंगनीज तक, जो मैक्सिमम Oxidation state है हमारे पास वो डिपेंड कर रही है N S electrons as well as penultimate shell के electrons, ठीक है, दोनों का जो सम है उसके ऊपर डिपेंड कर रही है, ठीक है। लेकिन आफ्टर that manganese, manganese के बाद आयरन से लेके जिंक तक, ठीक है, तो होना क्या चाहिए था, नंबर ऑफ electrons तो बढ़ते जा रहे हैं हमारे पास वैलेंस शेल के टोटल मिला के, तो ऐसा नहीं हो रहा है कि सम ले रहे हैं हम दोनों का, ठीक है, N minus one N d subshell का और एन एस का। तो इसके बाद जो है हमारे पास जो मैक्सिमम Oxidation state है, ठीक है, वो इन दोनों के सम के ऊपर डिपेंड नहीं कर रही है, ठीक है। तो जो मिनिमम Oxidation state है यहाँ पे प्लस टू, वो तो फोर एस के अकॉर्डिंगली आ गई, ठीक है, लेकिन मैक्सिमम Oxidation state जो है वो अब आपकी इनकी electronic configuration के ऊपर डिपेंड नहीं रहेगी, ठीक है। तो नेक्स्ट जो हमारी थिंग है हमारे पास, तो पहली चीज़ तो ये है कि मैक्सिमम जो भी हमारी Oxidation state है, ठीक है, जो मैक्सिमम Oxidation state की अगर हम बात करें in the first transition series, या फिर मतलब मैं सिंपली अगर बोलूँ कि मैक्सिमम जो भी Oxidation state है, कोई भी अगर ट्रांजिशन एलिमेंट शो करेगा that will be the plus eight iron family, ठीक है। uh, जो आयरन फैमिली है इसके अंदर मैक्सिमम जो Oxidation state आ सकती है वो रहेगी प्लस एट। लेकिन ये जो प्लस एट Oxidation state है वो आपके पास, अ, जो रूथेनियम एंड ऑस्मियम कंपाउंड्स होते हैं वहाँ पे, अ, रहती है ज़्यादा, ठीक है, वहाँ पे ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसकी chemistry रहती है प्लस एट में। जो आपके रूथेनियम एंड ऑस्मियम जो आपके मेंबर्स हैं आयरन फैमिली के, उनके अंदर इस Oxidation state का ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इन कंपैरिजन टू आयरन, ठीक है। आयरन में कुछ एक कंपाउंड्स हैं जहाँ पे प्लस एट बनती है, लेकिन उनको स्टेबलाइज करना पड़ता है उस Oxidation state में, वैसे ही आपको सॉल्वेंट चाहिए होता है। तो अगर मैं नेक्स्ट बात करूँ हमारे पास नेचर, अ, की किस तरह के बॉन्ड बनेंगे, तो जो लोअर Oxidation state रहती हैं plus two and plus three, जो हमारी लोअर Oxidation state है plus two and plus three, ये तो यूजुअली हमारी आयनिक रहती हैं, ठीक है। These oxidation states are ionic, that is that means जो हमारे बॉन्ड बनेंगे वो आयनिक बॉन्ड बनेंगे। तो जैसे ही हमारे पास हाइयर Oxidation states होंगी, अब एक चीज़ ये भी आती है कि जैसे हम अभी तो मैंने कहा कि मैक्सिमम Oxidation state जो है हमारी प्लस एट आ रही है, अ, transition elements के अंदर, ठीक है, पूरी फैमिली जो भी जितने भी ट्रांजिशन एलिमेंट है उनमें से कोई मैक्सिमम Oxidation state जो शो कर सकता है that will be plus eight, जो आयरन फैमिली के मेंबर होंगे वो करेंगे। और इसके अलावा आप देख ही रहे हैं कि प्लस सेवन Oxidation state भी आ रही है, प्लस सिक्स भी आ रही है। तो क्वेश्चन तो ये है हमारे पास कि, अ, Oxidation state इतनी हाई तो आ रही है, लेकिन उनको स्टेबलाइज कौन करेगा? ऐसा तो है नहीं कि कोई भी मेटल जो है वो, अ, मतलब कंपाउंड बनाएगा इन सच Oxidation states और वो स्टेबल हो जाएगा। तो पहला क्वेश्चन तो ये आता है हमारे पास, जब भी ऐसे कंपाउंड बनते हैं, ठीक है, तो हमारा किस तरह का लाइगेंड होगा, ठीक है, हमारा जो लिगेंड जो कंबाइन करेगा metals के साथ वो किस तरह का होगा और क्या वो इन Oxidation state को स्टेबलाइज कर सकता है। अगर वो कर सकता है तभी ये कंपाउंड बनेंगे, ठीक है। तो यूजली हमारे पास जो हाइयर Oxidation states बनती हैं, अ, इनको हम फ्लोराइड्स एंड ऑक्साइड्स के साथ ही बनाते हैं। तो फ्लोरीन एंड ऑक्सीजन जो हमारे, अ, एलिमेंट होते हैं तो इनके साथ ही हमारी हाइयर Oxidation states बनती हैं। एग्जाम्पल जैसा कि आपने, अ, क्रोमियम पर ऑक्साइड देखा है, प्लस सिक्स में हमारे पास होता है। अ, मैंगनीज़ का आपने पर मैंगनेट देखा हुआ है, अ, वहाँ पे भी मैंग-, permanganate ion that is M N O four negative, uh, oxide जो है उसको स्टेबलाइज कर रहा है। अ, सिमिलरली आयरन जो है, जैसे मैंने आपको कहा प्लस एट में कंपाउंड बनाता है, तो वहाँ पे भी हमारे पास एक कंपाउंड बनता है, अ, F E O four, इसमें आयरन जो है सॉरी आपका प्लस टू में, प्लस सिक्स में रहता है, ठीक है। रुथेनियम एंड ऑस्मियम जो है ये बनाते हैं आपके प्लस एट में, तो इनके जो कंपाउंड्स होते हैं वो यूजली हमारे पास फ्लोराइड एंड ऑक्साइड्स वगैरह रहेंगे इनके। तो जो हाइयर Oxidation states रहती हैं हमारी, तो हम बॉन्डिंग की बात कर रहे हैं, जो हमारी हाइयर Oxidation states होंगी दैट विल बी कोवलेंट, ठीक है। हाइयर Oxidation states हमारी कोवलेंट रहेंगी नेचर में। अ, तो ट्रांजिशन, इसके अलावा जो transition elements हैं इनकी एक और स्पेशल फीचर्स हैं इनका, और ये जो स्पेशल फीचर्स है इसने तो chemistry की फील्ड में बहुत बड़ी रेवोल्यूशन भी लाई है। transition elements जो है ये आपके पास कंपाउंड्स बनाते हैं, कुछ एक हमारे ligands होते हैं, जब transition elements जो हैं उन लिगेंड के साथ कंबाइन करते हैं तो वहाँ पे उनकी जो Oxidation state होती है बहुत ही लो होती है। बहुत लो होने का मतलब ये है कि ज़ीरो भी होती है, ठीक है। जो transition elements होते हैं वो हमारे पास कुछ एक हमारे ऐसे लिगेंड हैं जिनके साथ कंबाइन करते हैं जब उनकी Oxidation state ज़ीरो रहेगी। इसके अलावा प्लस वन में भी कंबाइन करते हैं, ठीक है। प्लस टू तो मैंने आपको बताई थी, this is most usually stable oxidation states, ठीक है। ये तो कॉमनली अकरिंग Oxidation state है, हो गई एक किस्म से सभी transition elements के लिए। लेकिन हम बात कर रहे हैं unusual oxidation states की, तो अनयूजुअल कौन सी हुई? ज़ीरो, ठीक है, प्लस वन, इवन नेगेटिव, ठीक है। नेगेटिव Oxidation states में भी हमारे transition metals होते हैं, वो कंबाइन करते हैं कुछ एक मेटल, कुछ एक ligands के साथ, और वो लिगेंड उनकी इतनी टेंडेंसी होती है कि वो इन Oxidation states में मेटल को स्टेबलाइज कर देते हैं। तो this is much more important thing कि जब भी हमारा कोई लिगेंड कंबाइन कर रहा है metals के साथ, कि वो मेटल की उन Oxidation states को, मतलब मेटल को स्टेबलाइज कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि हमारे पास मेटल जब लो Oxidation state में रहेगा, दैट मीन्स जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रहेगी, अट्रैक्टिव फोर्सेज रहेंगी मेटल और आयंस जो भी होंगे हमारे पास उनके बीच में जो बॉन्ड बना रहे हैं वो एक किस्म से नेग्लिजिबल ही रहेंगी, ठीक है, वो तो होंगी ही नहीं। तो दैट मीन्स अब क्वेश्चन ये आया कि हमारे पास कि जब बहुत सारे बॉन्ड बनेंगे एक मेटल के साथ तो उसकी वजह से हमारे पास मेटल के ऊपर तो नेगेटिव चार्ज भी आ जाएगा, ठीक है। तो ये कंपाउंड तो वैसे अनस्टेबल होने चाहिए थे, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। हमारे पास जो कंपाउंड होते हैं, जैसे मैं अगर आपको एग्जांपल दूँ जहाँ पे आपका transition metal जो है ज़ीरो में रहेगा, एग्जांपल मैं अगर सिंपल बात करूँ, निकल के कंपाउंड होते हैं like nickel tetracarbonyl, similarly iron होता है पेंटाकार्बोनिल, क्रोमियम हेक्साकार्बोनिल। तो ये जो सारे आपके कंपाउंड्स हैं इस तरह के, इनके अंदर जो हमारा मेटल है this is in zero oxidation state, ठीक है। तो हमारा मेटल जो है इनमें ज़ीरो Oxidation state में रहता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो लिगेंड है, अगर ये कंपाउंड बन रहे हैं तो ये लिगेंड इस मेटल को ज़ीरो Oxidation state में स्टेबलाइज भी कर रहे होंगे, ठीक है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड लिगेंड के बारे में थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। इसका एक स्पेशल फीचर्स होता है कि ये सिग्मा बॉन्ड तो बना form sigma covalent bond with the metal, लेकिन इन ligands में स्पेशली जो इन Oxidation state को स्टेबलाइज करेंगे, एक स्पेशल फीचर्स होता है ऐसे जैसे ligands का कि वो सिग्मा बॉन्ड तो बनाते ही बनाते हैं मेटल के साथ, लेकिन उनके पास टेंडेंसी होती है बैक बॉन्ड बनाने की, ठीक है। They have a very strong tendency to form back bond, that is the metal और लिगेंड के बीच में एक बैक बॉन्ड बनता है, that is D pi P pi bond बनता है हमारे पास, जिसको हम D pi P pi bond भी बोलते हैं। अ, इस तरह की ओवरलैपिंग होती है हमारे पास जिसकी वजह से पाई बॉन्ड बनता है। तो ये स्पेशल फीचर्स हैं जिनके अंदर, इसके अंदर होता क्या है, हमारे पास कार्बोनिल जो लिगेंड होता है इसके अंदर हमारे पास electrons होते हैं। अ, तो कार्बोनिल जो आपका कार्बन होता है ये अपना लोन पेयर जो है वो डोनेट करता है टू दी transition metals, जिसकी वजह से सिग्मा बॉन्ड बनता है। और ये सिग्मा आपका डेटिव बॉन्ड रहेगा, ठीक है। जो Carbonylligand है ये अपना इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगा मेटल को, अ, सिग्मा डेटिव बॉन्ड बनता है। और उसके बाद मेटल जो उसके एक्सेस electrons होंगे वो उनको इसके जो वेकेंट ऑर्बिटल्स होंगे वहाँ पे शिफ्ट कर देगा, ट्रांसफ़र कर देगा, जिसकी वजह से हमारे पास back bond that is D pi P pi overlapping होगी, अ, जो पाई बॉन्ड बन के आएगा। तो इसकी वजह से हमारे पास होगा क्या, एक सिग्मा बॉन्ड भी बन रहा है और पाई बॉन्ड भी बन रहा है। और ये जब इस तरह के बॉन्ड बनते हैं हमारे पास बैक डोनेशंस की वजह से तो बहुत ही, अ, स्टेबल बॉन्ड बनते हैं। तो एग्जाम्पल जो है हमारे पास ऐसे जो हमारे ligands हैं, that is carbonyl, nitrosyl ligand हमारा, साइनाइड लिगेंड, इसके अलावा हमारे आइसोसाइनाइड्स और बहुत सारे लिगेंड भी होते हैं कुछ एक, अ, तो ये हमारे पास as a pi acceptor ligand काम करते हैं। तो इनकी स्पेशल जो फीचर्स है कि as a pi acceptor behave करेंगे, जिसकी वजह से हमारे ये मेटल को ज़ीरो और इवन जो नेगेटिव Oxidation states होती हैं वहाँ पे भी ये इनको स्टेबलाइज करते हैं। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम relative stability of oxidation states of transition metals, कि हमारे पास हो क्या रहा है कि transitionelements जो हैं वो more than one oxidation state जो है वो शो कर रहे हैं, तो कौन सी स्टेट जो है वो ज़्यादा स्टेबल रहेगी, that is, uh, relative stabilities, relative stability of oxidation states of transition metals. कि transition metals जो है हमारे पास more than one oxidation states कर रहे हैं, तो उनमें से सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सी है, कौन से फैक्टर होंगे जो वो डिफाइन करेंगे कि हमारे पास, अ, ये Oxidation state जो है ज़्यादा स्टेबल रहनी चाहिए, ठीक है, ये ज़्यादा स्टेबल होगी। तो इसके अंदर हमारे पास दो फैक्टर्स होते हैं जो इस, इसको डिटरमाइन करेंगे। First will be our ionization energy और सेकंड जो हमारा वो ले-, अ, जो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल रहता है हमारा वो डिफाइन करेगा कि कौन सी Oxidation state हमारी ज़्यादा स्टेबल रहेगी। तो पहला फैक्टर है हमारा आयनाइजेशन एनर्जी, ठीक है। तो आयनाइजेशन एनर्जी जो है हमारे पास ये हमें इन्फॉर्मेशन देती है रिगार्डिंग कि कौन सी हमारी जो Oxidation state रहेगी that will be more thermodynamically, uh, stable in diff, uh, जो भी हमारे पास transition metals की डिफरेंट Oxidation state रहेगी वहाँ से, ठीक है। तो कौन सी ज़्यादा स्टेबल होने जा रही है वो पहली इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ से मिलेगी, आयनाइजेशन एनर्जी से, ठीक है। तो आप सभी को पता ही है, अ, आयनाइजेशन एनर्जी हमारे पास क्या होती है कि कितनी energy, uh, the amount of energy, uh, जो हमें रिक्वायर्ड होती है हमारे पास किसी electrons को आ, किसी एटम के गैसीय स्टेट से निकालने के लिए, ठीक है, तो जो हम एनर्जी देते हैं वहाँ पे that will be our ionization energy. तो जितनी ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी देनी पड़ेगी हमें, that means electron remove करने के लिए हमें उतना ही ज़्यादा टास्क करना पड़ रहा है। जितनी कम हमारी आयनाइजेशन एनर्जी निकली होगी हमारे पास, that means कि उतनी ही आसानी से हमारा इलेक्ट्रॉन जो है वो हमने निकाल दिया है। तो that means हमारे पास हुआ क्या, जितनी कम हमारी आयनाइजेशन एनर्जी रहेगी, ठीक है, उतनी आसानी से इलेक्ट्रॉन निकल गया। That means वो हमारे पास थर्मोडाइनमिकली ज़्यादा स्टेबल रहेगी वो वाली Oxidation state. तो हम एक कंपैरिजन करते हैं निकल और प्लैटिनम को लेके, ठीक है। निकल से अगर मैं दो electrons निकालूं, अगर निकल दो इलेक्ट्रॉन निकालता है, ठीक है, तो जो फर्स्ट टू आयनाइजेशन एनर्जीज होती हैं हमारे पास निकल के लिए, इनका जो सम होता है, ठीक है, फर्स्ट एंड सेकंड का जो सम आएगा हमारे पास निकल के लिए, ये हमारे पास होता है 2.49 into ten raise to power three kilo joules per mole, ठीक है। The sum of first two ionization energy for nickel is 2.49 into ten raise to power three. और मैं बात कर लेता हूँ निकल का कंपैरिजन प्लैटिनम के साथ, ठीक है, इसी ग्रुप में प्लैटिनम के साथ। तो अगर प्लैटिनम से मैं दो इलेक्ट्रॉन निकलूँ, निकाल लूँ, अगर मैंने प्लैटिनम से दो इलेक्ट्रॉन निकाले तो ये जो सम है, ठीक है, first and second ionization energy का प्लैटिनम के लिए, this is 2.66 into ten raise to power three, same units with kilo joules per mole, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि निकल को अगर हम देखें तो इसके लिए आयनाइजेशन एनर्जी कम है, 2.49 है, और प्लैटिनम के लिए है 2.66। That means निकल में से दो इलेक्ट्रॉन निकालना आसान है in comparison to platinum. Platinum में हल्की सी एनर्जी ज़्यादा लग रही है, तो that means निकल के जो कंपाउंड होंगे प्लस टू वाले वो ज़्यादा स्टेबल होंगे किसके कंपैरिजन में, प्लैटिनम प्लस टू वाले से, ठीक है। तो निकल की जो प्लस टू Oxidation state होगी, this will be energetically more favourable in comparison to platinum, ठीक है। तो निकल के प्लैटिन प्लस टू वाले कंपाउंड जो है थर्मोडायनेमिकली ये ज़्यादा स्टेबल है किसके कंपैरिजन में, कंपैरिजन कर रहे हैं प्लैटिनम के साथ, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट आयनाइजेशन एनर्जीज का, ठीक है। अगर मैं दो और इलेक्ट्रॉन निकल से निकाल दूं, मैंने निकल से कितने इलेक्ट्रॉन निकाल दिए, चार, ठीक है, टोटल चार इलेक्ट्रॉन निकाल दिए, तो जो मेरा सम रहेगा निकल के लिए फर्स्ट फोर आयनाइजेशन एनर्जी का, ठीक है, that will be 11.29 into ten raise to power three kilo joules per mole, ठीक है। ये सम है निकल के लिए फर्स्ट फोर आयनाइजेशन एनर्जी का। और अगर मैं यही चीज़ प्लैटिनम के साथ देखूं, ठीक है, यही जो सम है मेरे पास फर्स्ट फोर आयनाइजेशन एनर्जी का प्लैटिनम का, वो हमारे पास कम होके ही आता है 9.36 into ten raise to power three kilo joules per mole, ठीक है। तो that means जो हमारा प्लैटिनम है इसके लिए फर्स्ट फोर जो electrons हैं उनको निकालने के लिए हमारे पास जो आयनाइजेशन एनर्जी लगेगी वो कम है निकल के कंपैरिजन में। दैट मीन्स प्लाटिनम के जो प्लस फोर वाले कंपाउंड हैं वो ज़्यादा एनर्जेटिकली फेवरेबल होंगे, ज़्यादा स्टेबल होंगे किसके कंपैरिजन में, निकल के प्लस फोर कंपाउंड्स में। ठीक है, इसके कंपैरिजन में प्लाटिनम जो है प्लस फोर में इसके कंपाउंड जो है ज़्यादा स्टेबल रहेंगे। ठीक है, तो बहुत सारे कंपाउंड्स भी हैं प्लाटिनम के जिसमें प्लाटिनम आपके पास प्लस फोर में होता है। ठीक है, प्लाटिनेट वगैरह कंपाउंड जो आते हैं आपके, तो प्लाटिनम जो है प्लस फोर में ज़्यादा स्टेबल रहेगा in comparison to nickel four. अब जो सेकंड हमारा जो कंसेप्ट आता है इसके अंदर कि और हमारा कौन सा फैक्टर है जो डिटरमाइन कर सकता है, that will be our electrode potential. जो हमारा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू होती है ये प्रिडिक्ट करती है हमारे पास स्टेबिलिटी डिफरेंट oxidation states की। तो अगर हमारे पास जो हमारा रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू जो है वो अगर कम होगा, ठीक है, जितना कम हमारा रिडक्शन पोटेंशियल होगा उतनी ही ज़्यादा स्टेबिलिटी होगी उस Oxidation state की। ठीक है, that means lower be the reduction potential, जो हमारा स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल होता है, ठीक है, जितना कम होगा that means greater be the stability किसकी, ऑफ दैट oxidation state जिसकी हम बात कर रहे हैं। ठीक है, कंपैरिजन करते हैं हम, एग्जांपल दिया है मैंने ऑलरेडी आपको कॉपर वन एंड कॉपर टू का। ठीक है, तो कॉपर वन जो हमारा होता है, ठीक है, जब इसकी रिडक्शन होगी this will form you, this will form copper. तो हमारा जो इसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल होता है ये होता है zero point five two volt. ठीक है, फाइव टू फाइव फोर के आसपास होता है इसका जो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल होता है। अगर मैं कॉपर की बात करूं तो कॉपर टू तो आप सभी को पता ही है, ये आप सभी ने पढ़ा ही है, zero point three four volt. This is copper, this is zero point three four volt. ठीक है, तो जैसा हमने कहा कि जितना कम रिडक्शन पोटेंशियल होगा उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी होती है हमारी उस Oxidation state की। तो कॉपर वन ज़ीरो पॉइंट फाइव टू है, that means reduction potential high है, तो ये Oxidation state जो है हमारी कम स्टेबल है in comparison to copper two, जहाँ पे हमारा रिडक्शन पोटेंशियल जो है वो कम है। ठीक है, तो इसी वजह से कॉपर टू के कंपाउंड जो है वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं in comparison to copper one. ठीक है, ये भी आपका यहाँ पे एक कंसेप्ट निकल के आ गया। ठीक है, और आपका जो इलेक्ट्रो पोटेंशियल होता है वो फर्दर डिपेंड करता है बहुत सारे फैक्टर्स है like sublimation energy, hydration energy, तो इन सब फैक्टर्स के ऊपर आपका ये चीज़ डिपेंड, डिपेंड करेगी। और जो स्टेबिलिटी रहती है हमारे पास किसी भी Oxidation state की, जो हमारी स्टेबिलिटी रहती है ऑक्सीडेशन स्टेट की that is usually inversely proportional होती है हमारे पास ये। This is always inversely proportional to हमारे पास जो भी टोटल हीट चेंज होता है हमारे पास। ठीक है तो ऑक्सीडेशन स्टेट की जो स्टेबिलिटी होगी हमारे किसी भी मेटल के लिए वो डिपेंड करेगी हमारे पास जो हीट चेंज होगा हमारे पास टोटल ठीक है। और ये जो हमारा हीट चेंज होता है हमारे पास, ठीक है, ये हमारे पास इंथैल्पी चेंज देता है। जो हमारा इंथैल्पी चेंज होगा यूजली जब हम किसी भी सॉलिड मेटल को, ठीक है, उसको एक्वस मीडियम के अंदर लेके आएँगे इनटू दी मोनोवेलेंट आयन ठीक है, जब हम इसको एक्वस मीडियम में लेके आएँगे तो जो भी हमारा हीट चेंज होगा हमारे पास, ठीक है, वो इसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो यहाँ से ईजिली हमें पता लग ही रहा है कि जितना कम हमारा हीट चेंज होगा, जितना कम हीट चेंज होगा उतनी ही ज़्यादा स्टेबिलिटी रहेगी हमारे पास उस पर्टिकुलर ऑक्सीडेशन स्टेट्स की किस मीडियम के अंदर, एक्वा सोल्यूशन के अंदर, ठीक है। तो जितना कम हीट चेंज होगा उतनी ज़्यादा हमारी ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगी उस पर्टिकुलर हमारे पास जो भी मेटल रहेगा आपके पास वो वाला, ठीक है। तो ये कुछ एक फैक्टर्स हैं हमारे जो आपकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है उनको डिफाइन करते हैं। तो अब नेक्स्ट लेक्चर्स में हम बात करेंगे हमारे पास कि कलर्स क्या होता है इनका, transition metals का। कलर्स के बाद हम इनकी जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ हैं, अनदर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जहाँ से हम मैग्नेटिक मोमेंट वगैरह निकालेंगे, इसके बारे में बात करेंगे हम। रिगार्डिंग ऑक्सीडेशन स्टेट्स आपके पास सिलेबस, जो आपका सिलेबस है उसके अंदर टॉपिक भी है oxidation states shown by some different metals, जिसके अंदर आई थिंक क्रोमियम है हमारे पास, आयरन है, कोबाल्ट एंड निकल है। तो हमारे पास इन ऑक्सीडेशन स्टेट को हम वन बाय वन यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि क्रोमियम जो है कौन कौन सी इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो होती हैं वो बनेंगी और कौन कौन से कंपाउंड जो है इनके अंदर रहते हैं। Similarly iron, cobalt and nickel को लेके चलेंगे हम। तो ये सभी टॉपिक जो हम आने वाले लेक्चर्स के अंदर करेंगे। So this is all about this today's lecture. तो नेक्स्ट जो भी हमारा है उनको हम फर्दर नेक्स्ट वीडियोस के अंदर करने की कोशिश करेंगे। टिल देन आई थिंक ये वीडियो भी आज बहुत लंबा हो गया फिर से। वो यस डेफिनेटली आप लोग भी बोर हो जाते हैं इतने लंबे लेक्चर सुन के, लेकिन uh, ये रहता ही है कि अगर तो आपको ऐसे ही करना है टाइम पास के लिए तो यूजली लेक्चर छोटे छोटे हो ही जाते हैं। लेकिन अगर आपको कोई चीज़ अच्छे से समझनी है, समझा के करनी है ताकि आपके लिए भी बेटर हो, जो जो आपकी क्लास के बच्चे कुछ एक बहुत ही अच्छी मेहनत कर रहे हैं आई थिंक, तो उनके लिए बेटर है कि वो हर एक चीज़ को डिटेल से समझें, क्योंकि जितना आपका, मैंने आपको पहले भी कहा था, जितने ज़्यादा आपके कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग होते जाएंगे उतना ही आपके लिए मच बेटर रहेगा इन फ्यूचर। जब भी कल को आप एंट्रेंस वगैरह में आओगे तो वहाँ पे आपकी नॉलेज ही काम आएगी। तो बेटर इज़ दैट कि अभी आपके पास टाइम भी है तो हर टॉपिक को आप धीरे धीरे समझो और अच्छे से करो। और वैसे भी ये जो कोविड पीरियड आपका चला हुआ है, पता नहीं अभी तक तो आपके कॉलेजेस वगैरह कब तक ओपन होंगे, लेकिन जितना आपको टाइम मिल रहा है उस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज़ करो, खुद से पढ़ो।
जितना आप पढ़ सकते हैं एक्सप्लोर करो हर नई चीज़ को जितना आप कर सकते हैं, क्योंकि कल को ये चीज़ें आपकी काम आएंगी। और ये जो आपका इस टाइम पे टाइम है ये इंजॉयमेंट के लिए ही नहीं है कि आपने सिर्फ इंजॉय ही करना है घर में रह के या फिर आप इधर उधर घूमते रहो। तो इस बेटर ये है कि आप अपने लिए इस इस टाइम का अच्छे से यूटिलाइज़ करें। वो अब तो जैसे भी आप देख ही रहे हैं कि सब कुछ ओपन हो ही चुका है, तो शायद थोड़े से टाइम के बाद कॉलेजेस वगैरह भी लग जाएंगे, तब तो आपके आपको फिर से ये सब चीज़ें सुननी है। तो अभी आपके लिए मच बेटर है कि अगर आप कोई चीज़ अच्छे से खुद खुद के लेवल के ऊपर करना चाहते हैं तो this is a very good time और बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म भी है आपके पास अभी ये कुछ करने के लिए। तो आप यूटिलाइज़ करें उस टाइम को बहुत अच्छे से, ताकि फ्यूचर आपके लिए ज़्यादा बेटर रहे, आपके फ्यूचर में आपको कोई दिक्कत ना आए। तो अब वीडियोस तो लेक्चर जो है मेरे यूजली ऐसे लंबे रहते ही हैं, तो तो जो सुन रहे हैं उनके लिए तो बेटर ही है, बाकी जिन्होंने टाइम पास ही करना है तो उनके लिए तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं। लेकिन आ, मैं कोशिश करता हूँ कि जितना आप लोगों को समझाने का हो सकता है इन, इन लेक्चर्स के थ्रू उतना हो सके, चाहे लेक्चर्स क्यों ना फिर लंबा ही हो जाए। चलो टिल then take care और अच्छे से इसी तरह से मेहनत करते रहो आप लोग, ताकि आप आप लोगों के लिए बेटर रहे in future. So thank you very much.